नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। कोरोना का नया सब वैरिएंट JN.1 दुनिया के 40 देशों में फैल चुका है। भारत में अब तक इसके 21 केस आ चुके हैं। इनमें गोवा में 19 और केरल, महाराष्ट्र में एक एक मामला आया है। नीति आयोग के सदस्य वी के पाल ने बुधवार को बताया कि पिछले दो हफ्ते के दौरान भारत में कोरोना से 16 लोगों की मौत हुई है। हालांकि इनमें अधिकतर लोग डायबिटीज और हार्ट प्रॉब्लम जैसी दूसरी बीमारियों से भी जूझ रहे थे। केंद्र के मुताबिक देश भर में कोरोना के करीब 2300 एक्टिव मामले हैं। इनमें बयानवे प्रतिशत लोग घरों में ही इलाज करवा रहे हैं। नए वेरिएंट वाले मरीजों में वायरस के लक्षण काफ़ी हल्के हैं, हालांकि घबराने वाली कोई बात नहीं है। WHO ने JN.1 को वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट में शामिल किया है। WHO ने बताया कि अभी तक का विश्लेषण कहता है कि मौजूदा वैक्सीन JN.1 वैरिएंट पर पूरी तरह से कारगर है। इसमें लोगों को ज़्यादा खतरा नहीं है। हालांकि WHO ने सावधानी के तौर पर एडवाइजरी जारी की है। इसमें लोगों को भीड़ वाले, बंद या दूषित हवा वाले इलाकों में मास्क पहनने की सलाह दी गई है। साथ ही आवश्यक दूरी बनाने को भी कहा गया है। केंद्र सरकार ने राज्यों की दी एडवाइजरी में कहा है कि सभी जिले कोविड टेस्ट करें, पॉजिटिव सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए लैब भेजें, मॉक ड्रिल करते समय समय पर तैयारियों का जायजा लें। कर्नाटक के पड़ोसी राज्य केरल और तमिलनाडु में कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट JN.1 के मामले बढ़ने के कारण वहां भी एडवाइजरी जारी की गई है। 60 वर्ष और उससे अधिक उम्र के सभी बुजुर्गों, किडनी, हृदय, लीवर जैसी बीमारियों से पीड़ित लोगों, गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली माओं को बाहर जाने पर अनिवार्य रूप से मास्क पहनने की सलाह दी गई है। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।